भाइयों और बहनों, इस बार का चुनाव वादों और इरादों के बीच का चुनाव है। ये चुनाव संकल्प और साजिश के बीच का चुनाव है। ये चुनाव भरोसे और भ्रष्टाचार के बीच का चुनाव है। ये अरुणाचल नॉर्थ ईस्ट के विकास के लिए दिन रात एक करने वालों और दशकों तक अरुणाचल नॉर्थ ईस्ट की उपेक्षा करने वालों का चुनाव है। मैं आपकी सांस्कृतिक विरासत, परंपरा, आपके गौरव की रक्षा करने वालों और आपके परिधानों, आपकी परंपराओं का मजाक उड़ाने वालों, आपका अपमान करने वालों के बीच ये इसका चुनाव होना है। एक तरफ आपकी परंपराओं का अपमान करने वाले हैं और दूसरी तरफ आपकी सारी परंपराओं को गौरव के साथ स्वीकार करने वाला, आपके, आपकी परंपराओं को मेरी परंपरा मानने वाला आपका एक चौकीदार आपके साथ खड़ा है। वो दल जिन्होंने कभी देश की आशाओं, आकांक्षाओं को नहीं समझा, जिन्होंने देश पर राज करने की नीयत से सत्ता पर कब्जा जमाए रखा, जबकि आपका ये चौकीदार आपके सेवक की तरह हर हमेशा आपकी सेवा में तैयार है। आपकी आशाओं, उम्मीदों, आपकी जरूरतों को समझते हुए मैं काम करने की, सफलता पाने की, सुविधा बढ़ाने की पूरी कोशिश कर रहा हूं। हम सिर्फ एक वादा करके उसे दशकों तक लटकाए रखने वाले लोग नहीं हैं, बल्कि आपके जीवन को आसान बनाने के लिए पूरी ईमानदारी से काम करने वाले लोग हैं। साथियों, हमने तो हर घर को टॉयलेट के सपने नहीं दिखाए थे, लेकिन आज हर घर में शौचालय के निर्माण का लक्ष्य प्राप्त करने की तरफ हम पूरी तरह सफलता देख रहे हैं।
हमने तो कभी गरीब बहनों की रसोई को धुएं से मुक्त करने का ढोल नहीं पीटा था, लेकिन आज सात करोड़ से अधिक गरीब बहनों को मुफ्त गैस कनेक्शन मिल चुका है। हमने कभी किसानों की आंखों में धूल झोंककर किसानों के नाम पर वोट मांगने का पाप नहीं किया था, फिर भी हमने किसानों के लिए बीज से बाजार तक व्यवस्थाएं बनाई, तमाम सुधार किए और PM किसान सम्मान योजना भी लागू कर दी। साथियों, हमने ये भी नहीं कहा था कि देश के 12 करोड़ किसान परिवारों को, अरुणाचल के 50,000 के अधिक किसानों को हर वर्ष हजारों करोड़ रुपए सीधे बैंक खाते में जमा करेंगे, लेकिन आज देश के 3 करोड़ से अधिक किसान परिवार के खाते में पहली किस्त के पैसे जमा भी हो गए हैं। हमने स्वास्थ्य के नाम पर बड़ी-बड़ी लुभावनी बातें नहीं की थी, लेकिन फिर भी दुनिया की सबसे बड़ी स्वास्थ्य योजना आयुष्मान भारत योजना लागू की। आज इस योजना की वजह से अरुणाचल के 3 लाख गरीब परिवारों को हर वर्ष 5 लाख रुपए तक के मुफ्त इलाज की सुविधा उपलब्ध हुई है। और मेरे अरुणाचल के भाइयों बहनों, ये स्वास्थ्य योजना इतनी बड़ी है, इतनी बड़ी है, ये दुनिया की सबसे बड़ी योजना है। अमेरिका, कनाडा और मैक्सिको, इसकी टोटल जो पॉपुलेशन है, टोटल जनसंख्या है, उससे भी ज्यादा ये भारत में आयुष्मान के लाभार्थी है। साथियों, स्वच्छता तो वो विषय था जिस पर हमारे देश में कभी चर्चा ही नहीं होती थी। संसद में तो कभी ये बात ही नहीं उठी, कभी किसी मैनिफेस्टो का अहम मुद्दा भी नहीं बना, लेकिन हमने स्वच्छ भारत बनाने की ठानी और देश के लोगों के सहयोग से आज स्वच्छ भारत की सच्चाई दुनिया के सामने, देश के सामने है। आज दुनिया के देश चीन समेत भारत का ये स्वच्छता अभियान का मॉडल का अध्ययन कर रहे हैं।